आप सभी को मेरा अपनाम हर्बल रेमिडीज और नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है साथ हो आज नीम की बात करेंगे मार्गो साट्री एज डिरेक्टर इंडिका मैली एसी काई मेंबर है आज हम इसके औस दिये गुणों की चर्चा के साथ साथ किस परकार से सावधानी पूरवक हम इसको यूज कर सकते हैं वो भी जानेंगे इसके विभिन्न प्लांट पार्ट इसके पत्र इसके फूल इसकी चाल इसकी मूल और इसकी निम्बॉली इस परकार से औस दिये गुणों के लिए आप उसको प्योग मिला सकते हैं आज हम इसकी चर्चा करेंगे और साथियो ये जो चाल आप देख रहे हैं इसकी चाल का डिकॉक्शन विभिन्न परकार के बुखार को सही करने के लिए दिया जाता है इसकी चाल पांच ग्राम चाल बहुत होती है पांच ग्राम चाल का काढ़ा बना कर दिन में दो से तीन बार आप सेवन करेंगे तो बलड के प्यूरिफिकेशन करते हुए बुखार को ठीक करता है साथियो इस चाल के अंदर एंटी फंगल एक्टिविटी एंटी बैक्टिरियल एक्टिविटी एंटी वायरल एक्टिविटी एंटी मलेरियल एक्टिविटी एंटी परसाइटिक एक्टिविटी एंटी प्रोटोजोल एक्टिविटी होती है इस बार्क का होता है मित्रो इसके जो फूल होते हैं वो वाइटिस कलर के हो जाते हैं और इनके फूल से हम गुलकंद तयार करते हैं मिस्ट्री मिलाकर जब गुलकंद तयार किया जाता है तो वो बार-बार होने वाले बुखार के लिए ब्लड को प्यूरिफिकेशन के लिए और शरीर में होने वाली टूमरेस ग्रोथ को इनिविट करने के लिए इसके फूल का गुलकंद इसके पत्र का उप्योग हम वातावन्ड की सुध्धि के लिए सुखे हुए पत्र की फ्यूम्स बना लेते हैं धुआ जब सुखे हुए प के लिए आप इसकी चाल और उसमें बराबर मात्रा में हरड का चून लेकर सेवन कर सकते हैं मित्रो कुष्ट रोगों के लिए तो यह रामबान उसदी है ही इसके अलावा अगर बाल सफेद हो गए हो तो इसकी निबोली से निकलने वाले तेल का हम एक से दो भून नाक में डालते हैं तो ग्रे हेर की समझ्या दूर हो जाती है इसकी निबोली से निकलने वाला जो तेल होता है वह आमवात संदीवात हर प्रकार की इंफ्लामेशन जॉइंट पेन में मसाज किया जाता है गुणकारी होता है इंफ्लामेशन को दूर करता है मित्रो ऐसी पुराणिक म रहते हैं और सरीर की इम्मिनिटी बढ़ जाती है किसी भी परकार का पैथोजनिक या बैक्टीरियल या वाइरल इंफेक्शन आपको नहीं गहरता है और आप फिट और हेल्दी बने हुए रहते हैं साथियों अगर सरीर में खुजली की समझ्या हो बालों में जूं हो या फ साफी हेल्दी हो जाते हैं और आपकी जो स्कैल्प के ओपर डेंड्रेफ की समस्चा है वो भी दूर हो जाते हैं साथियों ब्लड प्यूरिफिकेशन का कारे करता है इमीनो मोडूलेटर का कारे करता है विभिन परकार के फीवर्स को ठीक करने का कारे करता है और मुख की काढ़ा बना गारगल करते हैं या कुला कर लेते हैं तो मुख की विभिन्य परकार के जो रोग होते हैं वो दूर हो जाते हैं स्किन की हेल्थ को यह मेंटेन करता है लिवर डिटॉक्सिफिकेशन के माध्यम से सरीर के टॉक्सिंस दूर करके अच्छी स्वास्थे को प्रदान करने का कारे करता है इस वरकार से आप इसको और रूप में यूज कर सकते हैं इसका तेल विश्यस गुणकारी होता है रूमेटिजम इंफ्लामेशन और फंगल डिसोडर के लिए उसको अपलाई किया जाता है हम सुरियसिस की अगर समस्या हो तो महां भी अपलााई किया जाता है ईचिंग बिलकुल दूर हो जाती है और देरे-देरे हीलिंग बडी फास्ट हो जाती इसका आपने जानाकी आप इसका गुलकंद बना सकते हैं इसके पत्र का आप एप्टरृ में कर सकते हैं बल्ड को प पत्र एक से दो चबा सकते हैं तो पेट की गर्मी को भी सांथ करता है मित्रो इसकी निबॉली का उप्योग आप पाइल्स के रेमीडेशन के लिए कर सकते हैं क्या कर सकते हैं आप निबॉली का चूंड बना लीजिए और उसमें गुड मिलाकर सेवन कीजिए धिरे-धिरे वा उनके अंदर पानी भर जाता है इस तरह कि अगर समस्या हो गई है तो इसकी छाल और हरड का पाउडर लेकर दोनों को मिलाकर चूंड बनाकर लगाना चाहिए और साथ ही इसकी छाल का काड़ा बनाकर पीना चाहिए वीपिंग एक्जीमा की समस्या भी दूर हो जाती है पस् और जो थन बहुत स्वैल कर गया था मोटा हो गया था जिसमें रेड़नेस आ गई थी जिसमें बहुत पेन हो रहा था वो आसानी से ठीक हो जाता है मित्रो लेकिन और उसद्येगुनों के उपयोग के साथ साथ हमें इसकी सावधाने भी जरूर देखनी चाहिए ज्यादा मा मातरामें या फिर लंबे समय तक इसका कर आ कर ॥ो अगर। अगर ओड़नारALK करते हैं तो ऑगया स्वाद्येटिक दूनों स्वाद्वशी तो कम प्रवलम हो जाती है तो कम मात्रा में इसका सेवन करें और लंबे समय तक इसका सेवन ना करें इस साफधानी के साथ आप इसका उस्दिये गुणों के लिए उपयोग कीजिए अपनी स्वास्थ्य का संरक्षन कीजिए जानकारी को सेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब आप सभी का धन्यवाद कल मिलूंगा एक नए प्लांट के साथ आप सभी को धन्यवाद प्रणाम नमस्कार